Hello students, welcome back to my YouTube channel Physics Club by Shakti sir. आज फिर आपके लिए एक नया टॉपिक लेके आए हैं जो मोशन अंडर ग्रेविटी के में ही आएगा, बट एक स्पेशल अपनी जगह रखता है, वो है बैलून से रिलेटेड प्रॉब्लम्स। आप सबको पता है बैलून से रिलेटेड प्रॉब्लम जेईई मेंस में आती हैं, आई I T में आ चुकी हैं और नीट में आती हैं। नीट में कुछ उसका लेवल थोड़ा कम होता है, जैसे जैसे जेईई में चलते जाएंगे उसका लेवल बढ़ता जाएगा। आपके सामने तीन न्यूमेरिकल रखूंगा, सारे सवाल सॉल्व होंगे। चलते स्टार्ट करते हैं कि पैराशूट से रिलेटेड, बलून से रिलेटेड, मोशन अंडर ग्रेविटी में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज का हेडिंग लिख लीजिए, बैलून प्रॉब्लम्स। तो देखो, मैं आपको थोड़ा आइडिया दे देता हूं बैलून प्रॉब्लम्स में किस तरह के सिनेरियो होता है आपके सामने। ये आपके सामने एक पैराशूट है या एक बैलून है। तो क्वेश्चन का जनरली जो फ्रेम है वो सब सारे न्यूमेरिकल्स का एक जैसा ही होगा। जैसे इसमें मेरे सामने है कि ये मेरे पास एक ग्राउंड है, ग्राउंड में ग्राउंड से कुछ एच हाइट पे मेरे पास बैलून कह लो या पैराशूट है। This parachute is moving upward with some velocity v। जब ये यहां पर पहुंचा होगा तो इसके पास कुछ वेलोसिटी रही होगी, उसकी वेलोसिटी कितनी है, v velocity है h height पे, राइट right? आपको इनिशियल सिचुएशंस दे दी जाती हैं कि जब पैराशूट यहां से ग्राउंड से चला था उसकी इनिशियल स्पीड जीरो थी या नॉन जीरो थी। ये आपको न्यूमेरिकल में गिवन होगा। मैं आपको एक बेसिक आइडिया दे रहा हूं, उसके बाद न्यूमेरिकल पे आएंगे। बेसिक आइडिया ये होता है कि पैराशूट जब किसी पर्टिकुलर हाइट पे पहुंच गया तो उसके पास एक वेलोसिटी है। फिर कहा जाता है कि पैराशूट से एक ऑब्जेक्ट को रिलीज किया गया, राइट। ध्यान से सुनना, पैराशूट से एक ऑब्जेक्ट को क्या किया गया, रिलीज किया गया। सो, जैसे ये मेरा हा, हाथ अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है तो उसके साथ साथ सेम वेलोसिटी से ये जो कैप है ये भी अपवर्ड डायरेक्शन में जा रही है, राइट। सेम सिचुएशन यहां पर बैठती है कि जब पैराशूट we velocity से अपवर्ड डायरेक्शन में जाएगा तो उसमें रखा हुआ कोई भी पत्थर, कंकड़, वो भी सेम वेलोसिटी से अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा होगा। तो बात यह आती है कि आपको कहा जाता है कि जब पैराशूट एच हाइट पे पहुंच गया है तो उस ऑब्जेक्ट को, उस स्टोन को रिलीज किया गया। तो जब रिलीज करेंगे तो क्या होगा, ये जो मान लेते हैं ये स्टोन को रिलीज किया गया, तो ये बात ही आपको सीखने लायक होती है कि जैसे ही हम रिलीज करेंगे तो ये स्टोन भी पहले सेम स्पीड से अपवर्ड डायरेक्शन में जाएगा। इससे पहले वाले सिचुएशंस में मैंने आपको बताया था रिलीज का मीनिंग होता है कि पार्टिकल जीरो वेलोसिटी से नीचे गिरेगा, ड्रॉप का मीनिंग होता है ऑब्जेक्ट जीरो वेलोसिटी से नीचे गिरेगा। बट यहां पर सिचुएशंस कुछ अलग होती हैं। अलग इसलिए होती हैं क्योंकि ये जो पत्थर है, ये जो स्टोन है, ये जो ऑब्जेक्ट है, ये पैराशूट में था और पैराशूट की यहां पर वेलोसिटी कितनी थी, we velocity थी। इसीलिए इस स्टोन की भी वेलोसिटी कितनी थी, v थी। जैसे ये स्टोन इस बलून से, इस पैराशूट से अलग होगा तो उसकी भी उस इंस्टेंट पे वेलोसिटी v ही रहेगी और अपवर्ड डायरेक्शन में ही रहेगी। यही इस न्यूमेरिकल को सीखने का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। अब क्या होगा, अब आपको सिनेरियो पता है, ये जो ऑब्जेक्ट है ये ऊपर जाएगा और उसके बाद ये नीचे गिरेगा यहां कहीं ग्राउंड पे। तो देखो आपसे क्या क्या पूछा जाएगा, आपसे पूछ लिया जाता है कि बताओ जब ये ऑब्जेक्ट यहां ग्राउंड के साथ टकराएगा तो इसकी स्पीड क्या होगी, एक ये बात पूछ ली गई। दूसरी बात पूछ ली जाती है कि स्टोन ने मैक्सिमम हाइट ग्राउंड से कितनी अचीव की। देखो यहां पर स्टोन आएगा ना, यहां पर स्टोन की वेलोसिटी क्या रही होगी, जीरो। इस पॉइंट पे स्टोन की वेलोसिटी क्या रही होगी, जीरो, इस पॉइंट पे, राइट। तो यहां से लेके ग्राउंड से लेके ये वाला जो हाइट है, this is the maximum height attained by the object. आपको ये कैलकुलेट करनी होती है। हालांकि आपको ये तो पता है कि ये एच हाइट था, तो इन शॉर्ट आपको ये वाला हाइट कैलकुलेट करना होता है, ये स्मॉल एच कैलकुलेट करना होता है। So the total height become capital H plus small h. तीसरी चीज आपसे पूछ ली जा सकती है कि यहां से ग्राउंड तक टकराने में इसको कितना टाइम लगा। It means what is the value of time of flight. So these are the three cases which can arise in this numerical. So चलिए अटेम्प्ट करते हैं। Let us से कि हमारे पास ये जो सेम सिचुएशन है, इस सिचुएशन में जो बैलून है वो कांस्टेंट we velocity से अपवर्ड जा रहा है, five metre per second constant. So ये जो हमारे पास बैलून है ये ग्राउंड से फाइव मीटर पर सेकंड की कांस्टेंट वेलोसिटी से अपवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रहा था। ये न्यूमेरिकल अब शुरू हो गया है, ओके। तो दस सेकंड के बाद क्या होता है, इस ऑब्जेक्ट से, इस बैलून से एक स्टोन को रिलीज किया जाता है आफ्टर टेन सेकंड। तो क्या है, after ten second stone is released. तो स्टोन को रिलीज किया गया दस सेकंड के बाद। तो आपसे पूछ लिया जाता है कि ये v dash कितना होगा, find the value of v dash. तो कहा गया find v dash, v dash का वैल्यू क्या होगा और टाइम ऑफ फ्लाइट कितना लगेगा, ये भी हम कैलकुलेट करेंगे। चलिए सिचुएशंस को हैंडल करते हैं। <clears throat> हमें इस h का वैल्यू नहीं पता है, बट हमें क्या क्या पता है कि यहां से लेके ग्राउंड से लेके h height cover करने तक कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा था और कितना टाइम लिया उसने, टेन सेकेंड लिए। इसका मतलब यहां पर जब ऑब्जेक्ट पहुंचा है तो टेन सेकेंड हुए हैं। यहां पर t equals to zero यहां से शुरुआत हुई थी। सो, दस सेकेंड्स में उसने कितना हाइट कवर किया होगा, distance is equal to speed into time होता है, स्पीड का वैल्यू मल्टीप्लाई टाइम का value, it comes out to be fifty metre. Upward direction में है तो पॉजिटिव आएगा। सो, पचास मीटर हाइट पे जाके स्टोन उससे अलग हुआ है।
ऑल राइट, यहाँ तक सबको समझ आ गया। अब हम we dash calculate करते हैं। हमें इक्वेशंस ऑफ मोशन यहाँ अच्छे से अप्लाई करना आएंगे। तो इक्वेशन ऑफ मोशन जब मैं अप्लाई करूंगा तो ये मेरे पास इनिशियल सिचुएशन है स्टोन की, ये मेरे पास फाइनल सिचुएशन है स्टोन की। तो स्टोन की यहाँ पर वेलोसिटी कितनी होगी जो पैराशूट की थी, और पैराशूट की कितनी वेलोसिटी थी, फाइव मीटर पर सेकंड ही वेलोसिटी थी। I think कि आपको क्लियर हो रहा है कि जितनी वेलोसिटी से ये बैलून चल रहा था उतनी ही वेलोसिटी से ये स्टोन भी अलग हुआ था। Okay, so this is the initial velocity which is in the upward direction. Upward direction में है तो इसकी वैल्यू भी कितनी होगी, फाइव मीटर पर सेकंड पॉजिटिव में रही होगी। ये वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है। थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन हम लगा सकते हैं, v dash square minus v square equals to two A S. अब आप सबको पता है ये जो स्टोन है ये फ्रीली फॉल करेगा, it is moving under gravity, so the value of acceleration is minus g, minus g लिखा जाएगा ए का वैल्यू। सो, चलो वैल्यूज पुट करते हैं। V dash square minus v का वैल्यू आएगा फाइव, फाइव का square equals to two, a का वैल्यू आ गया माइनस टेन, और s कितना होगा, यहां पर बहुत सारे बच्चे गलती कर सकते हैं s की वैल्यू पुट करते हुए। देखो बेटा, ये था इनिशियल पोजीशन, ये है फाइनल पोजीशन। सो इनिशियल पे पेन रखिए और फाइनल की तरफ चलिए, तो एरो किस तरफ आएगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में आएगा, और डाउनवर्ड डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट को नेगेटिव लिया जाएगा, इसीलिए हम यहाँ पर s की जगह जो कि h है क्या लिखेंगे, माइनस फिफ्टी लिखेंगे। इस तरह से आपको कोई भी मेरी कैलकुलेशंस में, मेरे कॉन्सेप्ट में कहीं दिक्कत आए मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूरी बताइए। अगर मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं प्लीज सब्सक्राइब my channel, आपके लिए बहुत सारा कंटेंट लेके आऊंगा, कुछ नहीं छोड़ा जाएगा। Up to the date, up to the level, जितना भी आपका कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो फिजिक्स से रिलेटेड होना चाहिए, आपके सामने पेश होगा, हर कॉन्सेप्ट पे एक अच्छी वीडियो बनाई जाएगी। चलिए इसको कैलकुलेट करते हैं। ये क्या कैलकुलेशन कहती है कि v dash का जो वैल्यू आएगा ये पच्चीस हो गया, is equal to के उधर जाके प्लस में चला जाएगा, माइनस और माइनस कैंसिल हो जाएंगे और ये आ जाएगा थाउजेंड, राइट। तो v dash का वैल्यू इसको जब आप सॉल्व करोगे ये आएगा थाउजेंड ट्वेंटी फाइव रूट में मीटर पर। So this is our required speed of the stone. जब वो ग्राउंड के साथ टकराएगा तो इतनी स्पीड से टकराएगा। ऑल राइट, अब हमें कितना टाइम लगा इसका टाइम ऑफ फ्लाइट भी कैलकुलेट करना होगा। तो आप बड़े आसानी से वीडियो को पॉज करके इसके अच्छे से नोट्स बना लीजिए, इसको समझिए। तो फिर हम टाइम ऑफ फ्लाइट को कैलकुलेट करते हैं। तो टाइम ऑफ फ्लाइट क्या कहेगा, टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए आप देखो कौन सी इक्वेशन यूज कर सकते हो। आपके पास आपके पास अब हाइट पता है, तो मैं प्रेफर करता हूं कि जब भी आपको डिस्प्लेसमेंट गिवन हो और टाइम निकालना हो तो हमेशा सेकंड इक्वेशन का यूज करिए। सेकंड इक्वेशन कभी भी आपको गलत इंफॉर्मेशन नहीं देगा। तो यहां पर आ जाएगा s equals to U T plus half A T square. यह है सेकंड इक्वेशन, आपको टाइम कैलकुलेट करना है। अगेन s जो है डिस्प्लेसमेंट है, यहां से इनिशियल से लेके फाइनल तक कितना वैल्यू पुट करेंगे, पॉजिटिव की नेगेटिव, आपको पता लग गया है। पॉजिटिव पुट करोगे कि नेगेटिव पुट करोगे, सबका आंसर होना चाहिए कि नेगेटिव पुट किया जाएगा। और कितना वैल्यू आया था इसका, फिफ्टी मीटर आया था। तो यहां पर मैं लिखूंगा माइनस फिफ्टी। इनिशियल स्पीड, यहां पर इनिशियल स्पीड कितनी होगी, five metre per second. So five put किया गया है, अपवर्ड डायरेक्शन में था, टी लिखा गया half minus ten T square. ये माइनस फाइव बन जाएगा जब इसको सॉल्व करेंगे। Minus fifty equals to five T minus five T square. Five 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 वाली टर्म्स जब कैंसिल होंगी तो यहाँ पर माइनस टेन आ जाएगा equals to T minus T square. एक क्वाड्रेटिक आपके सामने आया है, इस क्वाड्रेटिक को आप सॉल्व कर सकते हैं। ये नेगेटिव है, इधर आएगा पॉजिटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव है दूसरी साइड जाएगा नेगेटिव हो जाएगा। तो ये आया है आपके सामने। आप सबको क्वाड्रेटिक सॉल्व करना आता है। Minus b plus minus under root of b square minus four a c divided by two a. I hope कि आप ये वाला वैल्यू, ये वाला फॉर्मूला लगा के t की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। b का वैल्यू वन आएगा, c का वैल्यू माइनस टेन पुट किया जाएगा। चलिए minus one plus minus under root of b square, b का वैल्यू क्या आया है, वन आया है, वन का square minus four a, a भी वन है और c का वैल्यू है minus ten divided by two times of a, तो यहाँ टू ही लिखा जाएगा, a का वैल्यू वन होगा। इसको सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि क्या आंसर आ सकता है। आप सब इसको सॉल्व कर सकते हैं, आप सब मैथ्स पढ़ते हैं, आप सबको बेसिक मैथमेटिक्स आता होता है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन टेंथ क्लास में सीखा जाता है, सबका पसंदीदा टॉपिक होता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन। सो चलिए हम भी इसको सॉल्व करते हैं। ये आ जाएगा minus one plus minus root of one plus forty divided by two. Further इसको सॉल्व करेंगे, मैं पॉजिटिव वाली टर्म ले रहा हूं, डिवाइडेड बाय टू, तो ये आंसर आएगा आपके पास, क्योंकि अगर आप नेगेटिव वाली टर्म लेंगे तो वो टाइम नेगेटिव में चला जाएगा, तो इतना टाइम लगेगा। फर्दर आप इसको सॉल्व कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, सब्जेक्टिव है कि ऑब्जेक्टिव है, ऑप्शंस क्या हैं उसके हिसाब से आप इसको फर्दर इलेबोरेट कर सकते हैं। I hope कि आपको ये टॉपिक पसंद पसंद आया होगा, समझ आया होगा, ये सवाल पसंद आया होगा, समझ आया होगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। ऑलराइट स्टूडेंट्स, सो हमारा सेकंड न्यूमेरिकल है a parachute is after bailing out.
ये वर्ड है आपके लिए, bailing out, fall fifty metre without friction. When parachute opens it deaccelerate at two meter per second square. He reaches the ground with a speed of three meter per second. At what height did he bail out? देखो बेलिंग आउट का मतलब होता है, फॉर एग्जांपल आप किसी हेलीकॉप्टर से जब पैराशूटिस्ट क्या करता है छलांग लगाता है, तो उस टाइम पे पैराशूट अभी ओपन नहीं हुआ होता, तो वो जो छलांग लगाने के प्रोसेस को क्या कहा जाता है, बेलिंग आउट कहा जाता है। तो छलांग लगाने के बाद वो क्या करता है, पचास मीटर तक तो आ जाता है नीचे। तो फॉर एग्जाम्पल कि यहां से इस सिचुएशन से उसने छलांग लगाई है तो वो आ गया है यहां पर, तो यहां पर पहुंचते पहुंचते उसने पैराशूट को ओपन कर लिया है। तो इस सिचुएशन में कितना उसने डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल किया है, ये जो एच डैश होगा it is fifty metre, ये सिचुएशन है। ओके, और कैसे सिचुएशन है आप देख सकते हो, विदाउट फ्रिक्शन, यहां पर कोई भी फ्रिक्शन किसी भी एयर को कंसीडर नहीं किया जा रहा है। इसके बाद क्या होता है, जैसे ही वो पैराशूट को ओपन कर लेता है फिर वो धीरे धीरे ग्राउंड की तरफ आएगा, है ना। तो जब वो ग्राउंड की तरफ धीरे धीरे आएगा तो यहाँ पहुंचेगा, ग्राउंड पे पहुंचेगा, ग्राउंड पे पहुंचेगा, तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में आ रहा है, तो उसकी एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी है, minus two metre per second square है। ये लिखा हो ना, डी एक्सेलरेट हो रहा है तो माइनस लिखा जाएगा। He reaches the ground with a speed of three metre per second. जब वो यहां पहुंचता है तो कितनी स्पीड होती है, three metre per second. At what height did he bail out, उसने कहां से छलांग लगाई होगी। तो आपको ये टोटल हाइट कैलकुलेट करनी होती है, ये टोटल हाइट कैलकुलेट करनी है। तो आपको ये फिफ्टी तो पता ही है, अगर आप ये ये एच कैलकुलेट कर लोगे तो आपको टोटल हाइट पता लग जाएगी, राइट। तो सबसे पहले तो देखो छोटी छोटी बातें जो हमने यहाँ पर सीखी, बेलिंग आउट इस वर्ड का पता लगा, डी एक्सेलरेट हो रहा है उसकी सिचुएशन पता लगी, राइट। ये आपको गिवन है। तो सबसे पहले हम ये पता करेंगे कि यहाँ पर कितनी स्पीड रही होगी, पचास मीटर के बाद उसकी कुछ तो स्पीड रही होगी ना, किसी ना किसी स्पीड से वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा था। ओके, आपको ये डिस्प्लेसमेंट गिवन है, तो चलिए देखते हैं इससे, इस डिस्प्लेसमेंट वाली सिचुएशन से हमें क्या इंफॉर्मेशन पता लगती है। तो हमें h पता है, इनिशियल स्पीड उसकी जीरो हो जाएगी, यहां से u का वैल्यू हो जाएगा जीरो, फ्रीली फॉल हुआ है तो सोल्यूशन में हम लिखेंगे h dash negative होगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में है ऐसे, equals to, चलो मैं इधर U T plus half A T square, इनके वैल्यूज पुट करता हूँ। एच की जगह लिखा जाएगा minus fifty, initial speed zero हो जाएगी, ये हो जाएगा ए की जगह यहाँ पर देखो यहाँ से लेके यहाँ तक वो फ्रीली फॉल हुआ है तो ए का वैल्यू कितना आएगा माइनस जी। यहाँ पर आके उसका पैराशूट ओपन हुआ, उसके बाद जो फ्रीली फॉल नहीं हुआ है उसकी एक्सेलरेशन कितनी थी, माइनस टू थी। ओके, तो ये आ जाएगा माइनस फाइव, ए की जगह माइनस टेन लिखेंगे, डिवाइडेड बाय टू करेंगे तो माइनस फाइव टी स्क्वायर। इसको सॉल्व करेंगे, ये माइनस से ये माइनस कैंसिल हो जाएगा, ये फाइव है ये फिफ्टी है, तो ये आ जाएगा टेन रूट इक्वल्स टू, इतने टाइम में पर्सन यहां से यहां तक पहुंचा है। ओके, ये टाइम कहां से है, ए से लेके बी तक का टाइम है, ए से लेके बी तक का टाइम है ऐसे। ओके, अब हमें ये we dash calculate करना पड़ेगा न्यूमेरिकल को पूरा सॉल्व करने के लिए। तो we dash कैसे कैलकुलेट करेंगे, इनिशियल स्पीड फाइनल स्पीड, इस तरह से आप सिचुएशन अप्लाई कर सकते हैं। V square minus U square equals to two A S, S पता है आपको, तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। क्या लिखा जाएगा, v dash square minus zero का square equals to two A और s की वैल्यू कितनी होगी, माइनस फिफ्टी होगी। ये v square minus U square equals to two A और s। यहाँ से v dash का स्क्वायर कितना आ जाएगा, जब आप इसको सॉल्व करेंगे फाइव मल्टीप्लाई टेन तो ये आ जाएगा थाउजेंड ऐसे। तो v dash कितना आ गया, v dash आ गया रूट ऑफ थाउजेंड, ये टेन रूट टेन आ जाएगा मीटर पर सेकेंड। तो आपको v dash भी पता लग गया। ओके, आपको अब h निकालना है। अब आपको फाइनल स्पीड भी पता है, इनिशियल स्पीड भी पता है, तो v dash या v square minus U square equals to two A H, ये वाली इक्वेशन लगा के आप इस h का कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो चलिए इस h को कैलकुलेट करते हैं सो that कि हमें टोटल हाइट का पता लग सके। तो क्या लिखा जाएगा, b से c तक लिखना है मुझे, b से c तक जाना पड़ेगा। यह है फाइनल स्पीड, थ्री का स्क्वायर, नेगेटिव है नो डाउट, लेकिन उसका स्क्वायर हो जाएगा तो वो पॉजिटिव हो जाएगी। ये v dash कितना आया है, इतना आया है, टेन रूट टेन का स्क्वायर, टू, एक्सेलरेशन की जगह क्या लिखेंगे, माइनस टू, और h variable है। इसको सॉल्व करिए, नाइन माइनस ये हो जाएगा हंड्रेड मल्टीप्लाई टेन, Thousand equals to minus four h, इसको सॉल्व करेंगे नाइन नाइन्टी वन नेगेटिव आएगा, माइनस फोर एच, ये टर्म्स कैंसिल हो गई, तो nine nine one divided by four is equal to, ये इतने मीटर आपको एच पता लगा है। तो कितनी हाइट से बेल आउट हुआ होगा वो, तो यहां से लेके यहां तक ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, h plus small h। तो आप इसको बड़ी आसानी से ऐड कर सकते हैं, इस वैल्यू में पचास को ऐड करके आपको इसका रिक्वायर्ड आंसर मिल सकता है। I hope कि आपको ये न्यूमेरिकल पसंद आया होगा, समझ आया होगा। ये जेई में पूछा गया सवाल है, तो इस कॉन्सेप्ट में बहुत सारी बातें पूछी जा सकती हैं। न्यूमेरिकल वन में आपको गिवन था, आपको याद होगा कि जो पैराशूट है वो अपवर्ड डायरेक्शन में कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा था। आपको ये भी दिया जा सकता है कि उस सिचुएशन में सेम न्यूमेरिकल में जो बलून है with some acceleration upward direction में मूव कर रहा है, राइट right? तो जब एक्सेलरेशन से मूव करेगा तो हर टाइम पे उसकी वेलोसिटी चेंज होगी। तो आफ्टर टेन सेकेंड अगर मैं कहूं, आफ्टर टेन सेकेंड अगर मैं बात करूं तो v equals to u plus a t से आपको टेन सेकेंड के बाद की वेलोसिटी निकालनी होगी। फर्स्ट न्यूमेरिकल में कांस्टेंट वेलोसिटी दी थी, अगर आपको कांस्टेंट एक्सेलरेशन दी जाए तो आपको क्या करना है, v equals to u plus a t, ये वाली इक्वेशन सॉल्व करके t equals to ten seconds पे वेलोसिटी कैलकुलेट करनी होगी, जो कि इनिशियल वेलोसिटी के बराबर नहीं होगी, उससे ज्यादा ही होगी। बाकी सारी सिचुएशन सेम होगी। तो I hope कि आपको ये बलून वाली प्रॉब्लम समझ आई होगी। अब एक लेक्चर बचता है फ्री फॉल पे, वो है कि एयर रेजिस्टेंस को अगर हम कंसीडर कर लें तो फिर कैसी सिचुएशंस अराइज होती हैं, उसकी डेरी डेरिवेशंस कैसी हैं, उसका जो एक जनरल रिजल्ट है उस पर किस तरह का असर्शन रीजनिंग पे क्वेश्चन आ सकता है, ट्रू फॉल्स पे कैसा क्वेश्चन आ सकता है और न्यूमेरिकल कैसा आ सकता है। मिलते हैं नए लेक्चर में, कुछ देर मेरे इसी वीडियोस को देखें। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको एयर रेजिस्टेंस पे न्यूमेरिकल्स लेके आऊंगा और उसके साथ मोशन अंडर ग्रेविटी का कंप्लीट एनालिसिस खत्म होगा। मिलते हैं नए सेक्शन में। Bye bye, see you soon.